Welcome back again dear students, मैं हूं अभिनंदन कुमार आज़ाद और आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel SHANTI CLASSES S K Azad mechanical engineering पर। डियर स्टूडेंट्स, हम लोग strength of material का कोर्स देख रहे थे, जिसमें आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं bending stress in beam. Beam में bending stress कैसे जनरेट होता है, क्या फॉर्मूला है और किस प्रकार से हम उसका यूज करते हैं। काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आता है इस सबसे आपको ई वगैरह के एग्जाम में, GATE के एग्जाम में और भी जो पीएससी वगैरह के एग्जाम है जिसमें भी आपका mechanical engineering या सिविल इंजीनियरिंग का क्वेश्चन आना है, उस सभी जगहों पे ये सब चीज़ें आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए हुए। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फिर बाद में तुम भूल जाओगे वीडियो को लाइक करना। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं किससे भाई, कहता है Euler-Bernoulli's equation और इसी को एक और नाम है bending stress formula. Euler Bernoulli equation से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं और इसी को हम लोग bending stress formula या फिर बेंडिंग इक्वेशन भी कहते हैं। तो ये है आपका बेंडिंग इक्वेशन। और सबसे पहले मैं इक्वेशन बताने से पहले ही ये बता दूं कि ये तभी लगता है जब shear force जीरो होता है। shear force अगर जीरो नहीं होगा तो इसकी बातें नहीं आएगी, ठीक है, ये फॉर्मूला वहाँ पे अप्लीकेबल नहीं होगा। इस फॉर्मूले को देखिए और इसमें सबसे बड़ा जरूरी चीज़ है कि ये क्या क्या टर्म है, उन टर्म को जानिए। जैसे सबसे पहले है सिग्मा जो कि है bending stress, ठीक है, एम है जो है बेंडिंग मोमेंट, आई जो है इसमें वह है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ई जो है वह है modulus ऑफ इलास्टिसिटी, आर जो है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर है और बाई जो है वो डिस्टेंस ऑफ द फाइबर्स है, ठीक है, डिस्टेंस ऑफ द फाइबर्स, यानी कि किस फाइबर में डिस्टेंस के, आ, आ, किस फाइबर में आप बेंडिंग की बातें कर रहे हो, ठीक है, उसका डिस्टेंस है। तो ये हम लोग का सारा टर्म है, इसको आप लोग याद रखिए, ठीक है। उसके बाद कुछ अजम्पशन है, अजम्पशन मैंने सबसे पहले तो पहले ही बता दिया, यहाँ भी क्लियरली अजम्पशन देख लीजिए, ठीक है, सब्जेक्टिव वगैरह में लिखने के लिए काम आएगा। कहता assumption in simple bending theory, simple bending theory जो भी हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले उसमें कुछ अजम्पशन के साथ हम पढ़ेंगे। कहता क्या है भाई, तो कहता all of the foregoing theory have, uh, has been developed for the case of pure bending moment along the length of the beam, ठीक है। इन सच केस कहता है जितने भी थ्योरी डेवलप किए गए हैं, जितने भी थ्योरी डेवलप हुआ है, जितने भी थ्योरी डेवलप हुआ है वो सबसे पहले सारे के सारे प्योर बेंडिंग मोमेंट के लिए ही डेवलप किया गया है, ठीक है, और वो भी along the length of beam, beam के लेंथ के अलोंग ही सारे थ्योरी डेवलप किए गए हैं। तो इस कंडीशन में हमारा कुछ अजम्पशन है, उस अजम्पशन को देखिए ध्यान से। कहता है कि the shear force at each cross section is zero, shear force आपका हर एक क्रॉस सेक्शन पर जीरो हम मानेंगे, ठीक है, तो shear force की बातें नहीं आएगी। दूसरा है normal stress due to Bending is only produced, कहता सिर्फ बेंडिंग के कारण ही नॉर्मल स्ट्रेस पैदा होगा और किसी प्रकार का नॉर्मल स्ट्रेस में लग नहीं रहा होगा, तभी जाके आपका ये थ्योरी bending theory लग पाएगी। अगला कहा गया है बीम्स आर इनिशियली स्ट्रेट, शुरुआत में जो आपका बीम होगा वह स्ट्रेट होगा, वो पहले से मुड़ा हुआ नहीं होगा, तब जाके हमारा फॉर्मूला लगेगा। चौथा है द मटेरियल इज होमोजीनियस, हमारा जो मटेरियल है होमोजीनियस होगा, ऐसा नहीं है कि कोई यहाँ से यहाँ तक मटेरियल का डेंसिटी अलग है, आगे की डेंसिटी अलग है, या इसमें इतना दूर तक डेंसिटी अलग है और ऊपर डेंसिटी अलग है, इस प्रकार के, इसकी प्रकार के बीम के लिए हमारा थ्योरी bending theory नहीं लगने वाला है। हमारा जो मटेरियल होगा होमोजीनियस होगा, ऐसा नहीं कि यहाँ से यहाँ सॉलिड सिलेंडर है और यहाँ से यहाँ हॉलो सिलेंडर, इस प्रकार की चीज़ें नहीं आएगी। एंड आइसोट्रोपिक, आइसोट्रोपिक मतलब होता है कि हर जगह मैकेनिकल प्रॉपर्टी जो है वो हर डायमेंशन में सेम होना चाहिए, उसे कहते हैं आइसोट्रोपिक मटेरियल। कहता है that is it has a uniform composition, composition uniform होना चाहिए, and its material properties are the same in all direction. ऐसा नहीं कि इनने तो ठीक है लंबाई में चौड़ाई में इसका थोड़ा सा वीक रह गया मटेरियल, थोड़ा सा डैमेज है, थोड़ा सा बिल्डिंग किया हुआ है, ऐसा नहीं, ठीक है। होमोजीनियस होना चाहिए, आइसोट्रोपिक होना चाहिए, यानी कि हाँ उसका कंपोजिशन हर जगह सेम होना चाहिए और मैकेनिकल प्रॉपर्टी हर डायरेक्शन में सेम होना चाहिए। हर डायरेक्शन में मैकेनिकल प्रॉपर्टी सेम होने का मतलब होता है कि जो स्ट्रेंथ इस डायरेक्शन में है वही, अ, स्ट्रेंथ बाई डायरेक्शन में भी रहे, ठीक है। अगला, अगला कहता है fifth number, the stress strain relationship is linear and elastic, ठीक है। स्ट्रेस स्ट्रेन का अगर हम कर्व बनाएँ, स्ट्रेस स्ट्रेन का कर्व अगर हम बनाते हैं तो वो लीनियर आना चाहिए, ठीक है। अगर लीनियर ना आके कर्व तब आ रहा है तो भैया आपका ये फॉर्मूला नहीं लगेगा। तो stress strain relationship is linear and elastic होना चाहिए। अगला कह रहा है Young's modulus is the same in tension as in compression, as in compression. कहता है कंप्रेशन और टेंशन में दोनों में यंग modulus का वैल्यू सेम होना चाहिए। जानते, जानते हैं जब बेंडिंग आप किसी को करते हो तो कहीं पे, अ, एलोंगेशन, ऊपर वाले फाइबर में एलोंगेशन होगा तो नीचे वाले फाइबर में कंप्रेशन होगा, ठीक है। तो दोनों के लिए यंग modulus सेम रहेगा तभी जाके हमारा फॉर्मूला लग पाएगा, अन्यथा नहीं लग पाएगा, ठीक है। जाहिर सी बात वो होता नहीं है, लेकिन हमको मानना पड़ेगा, नहीं तो काम नहीं चल पाएगा। अगला क्या है भाई, अगला कहता है सेक्शंस आर सिमेट्रिकल। सारे सेक्शन जो होने चाहिए सिमेट्रिक होना चाहिए, जब जब मोटा के जो पतला ऐसा नहीं होना चाहिए, यहाँ पे मोटा बना दिया, यहाँ पे टेपर बना दिया, कहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। Sections are symmetrical about the plane of bending, ठीक है। प्लेन ऑफ बेंडिंग जिसके क्रॉस वो बेंडिंग हो रहा है उसके क्रॉस सारा का सारा जो होना चाहिए वो सिमेट्रिक होना चाहिए, ठीक है। अगला कहता है sections which are plane before bending remain plane after bending, ठीक है। कहता है जो भी सेक्शन प्लेनर है, ये प्लेनर सेक्शन है तो प्लेनर सेक्शन जो होना चाहिए बेंडिंग के बाद भी प्लेनर रहना चाहिए। अगर प्लेनर ना होगा किसी और प्रकार का ये विचार उठा खबड़ा हो गया, अब क्या होता है कि कभी आप मोटे चीज़ों को अगर, अ, आटा वाटा है उसको अगर तुम मोड़ने की कोशिश करो, मोड़ोगे तो यहाँ पे उड्ढा उड्ढा निकल जाता है, आटा कुछ इधर निकल गया, कुछ इधर, इधर निकल गया। जैसे बाजा बनाते हो तुम, रोटी खाते हो, रोटी में जैसे आप क्या कहते हो रोल्स खाते हो, ठीक है, और रोल्स को थोड़ा सा बेंड करते हो तो थोड़ा सा मटेरियल यहाँ से निकल जाता है, थोड़ा मटेरियल यहाँ से निकल जाता है। कहता है ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्रॉस सेक्शन अगर प्लेनर है तो प्लेनर ही रहना चाहिए, तभी जाके bending theory हमारा लग पाएगा, अन्यथा नहीं लग पाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, थ्योरी पे चलते हैं हम लोग। तो दोस्तों Euler-Bernoulli equation क्या था? Euler-Bernoulli equation था sigma y by equal to M by I equal to E by R, ठीक है। इस फॉर्मूले को एकदम देह हाथ में बसा लो, दिलो दिमाग में, जिस प्रकार से अपने महबूबा को आप बसा के रखते हो अपने दिलो दिमाग में, दिन भर उसी की याद आती है, उसी प्रकार से इसकी भी याद दिनों भर आपको आनी चाहिए, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही बेड़ा पार लगाएगा आपका। इसको अलग-अलग फॉर्म में भी लिखा रह सकता है। जैसे आप इन दोनों को उठाइए तो आप सिग्मा निकालना चाहते हैं तो M into Y divided by I इस प्रकार से बदल जाएगा। अगर इसको और इसको, ये इसको और इसको उठा लेंगे तो ये फॉर्मूला बन के आ जाएगा sigma equal to E Y divided by R. और इन दोनों को अगर ले लें तो इन दोनों से फॉर्मूला आएगा one by R equal to M divided by E I, ठीक है। तो अलग-अलग फॉर्मेट में इस फॉर्मूले को हम बना सकते हैं, ठीक है। चलिए तो हम सबसे पहले इस फॉर्मूले को लेते हैं sigma equal to M by divide by I, इस फॉर्मूले को लेते हैं और इससे हम चीज़ों को निकालना शुरू करते हैं। कहता सबसे पहला कैंटिलीवर बीम है आपका, कहता यहाँ पे सिर्फ एक लोड लग रहा है पी। कहता इस कंडीशन में आप बताइए कि मैक्सिमम कहाँ पे होगा, M maximum bending moment maximum कहाँ पे होगा। तो बेंडिंग मोमेंट आपका यहाँ पे, यहाँ पे मोमेंट आपका मैक्सिमम रहेगा, एम मैक्स होगा इन दिस सेक्शन, इस सेक्शन में आपका एम मैक्स होगा, ठीक है। एम मैक्स को भी ध्यान रखना है, एम मैक्स कितना होगा, कहाँ पे होता है, कितना होता है, वो भी देखना है। यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है इस प्रकार से, तो इसमें भी जो एम मैक्स होगा वो यहाँ पे होगा, ठीक है। मोमेंट मैक्स होगा जो यहाँ पे होगा। फॉर्मूला क्या होगा, तो कहता है ये ओमेगा है, ठीक है, ओमेगा या डब्लू से जो भी कहते हो उसको कह सकते हो, फिर W into L square divide by two, ठीक है। ये आपको सिंपली सपोर्टेड बीम है, आपको यहाँ पे आपका पी लोड है, ठीक है, ये सपोर्ट है आपका। तो कहता है इस कंडीशन में आपका जो मैक्सिमम बेंडिंग होगा, मैक्सिमम मोमेंट होगा वो यहाँ पे लगेगा आपका, जो होगा P into L divide by four, ठीक है। अगर सिंपली सपोर्टेड बीम पे अगर यूडीएल दिया हुआ है, ठीक है, यूडीएल आपका अगर डब्लू का दे, दे रखा हो, ठीक है, डब्लू के जी जो है वो पर मीटर में है अगर आपका, तो इस प्रकार से यहाँ पे आपका मैक्सिमम मोमेंट होगा जो कि होगा, होगा W L square divide by eight, ठीक है।
कहता है ये सब क्यों बता रहे हो सर? कहता आगे इसी का जरूरत पड़ने वाला है हम लोगों को, इसलिए हम लोग जान रहे हैं, ठीक है। ये इक्वेशन लगाने से पहले, बर्नौली Euler equation लगाने से पहले सबसे पहले हम सेक्शन सिलेक्शन करते हैं। कहता सेक्शन सिलेक्शन माने कि हम सेक्शन, ऐसा सेक्शन चुनते हैं जहाँ पे बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम हो, ठीक है। जो मैंने आपको दिखा रहा था, मैंने बता भी दिया था कि कहाँ पे मैक्सिमम होता है, ताकि आपको सेलेक्ट करने में दिक्कत ना हो कि कहाँ बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम है, उस सेक्शन को सेलेक्ट करते हैं। मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट पूरे क्रॉस सेक्शन का होता है। जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट होगा वो पूरे क्रॉस सेक्शन का, इसलिए मैंने वो क्रॉस सेक्शन आपको दिखा रहा था आपको किस क्रॉस सेक्शन एरिया में पूरा बेंडिंग, इस क्रॉस सेक्शन में पूरा बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम होगा, तो वो एक, एक क्रॉस सेक्शन में होता है। कहता आई जो है, आई भी पूरे क्रॉस सेक्शन का होता है, आई जो भी लेते हैं वो भी पूरे क्रॉस सेक्शन का होता है। ह-, हकीकत में आई क्रॉस सेक्शन के लिए ही डिफाइन होता है। बाई जो है, बाई जो है वो वैल्यू है, ठीक है, डिस्टेंस है, किस क्रॉस सेक्शन की आप बातें कर रहे हो, तो कहता है एक ही क्रॉस सेक्शन में वेरी करता रहता है, ठीक है। बाई का वैल्यू जैसे कि ये है आपका इस प्रकार से, ठीक है, तो ये क्रॉस सेक्शन एरिया है। बाई का वैल्यू ये है, जहां पे भी आपको जिस फाइबर में लेना है, इस फाइबर में लेना है तो आपका बाई का वैल्यू ये हो गया, निचला फाइबर में लेना है बाई का वैल्यू ये वाला हो गया, ठीक है। तो बाई का वैल्यू बदलता रहता है, एक ही क्रॉस सेक्शन में बदलता रहता है, ठीक है, एक फाइबर में उसका सेम रहेगा। कहता बाई है क्या सर, अच्छे से बता दीजिए। कहता it is a distance from the natural axis. कहता नेचुरल एक्सेस से आपको डिस्टेंस है किस फाइबर में बातें हो रही है। अब नेचुरल एक्सेस क्या है सब चीज़ हम लोग धीरे धीरे क्लियर करेंगे, ठीक है। जैसे मैं एक आध क्वेश्चन आएगा सब कुछ क्लियर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, एक कैंटिलीवर बीम है आपका, ये आपका कैंटिलीवर बीम है, ठीक है। इस कैंटिलीवर बीम में यहाँ पे आपका लोड लग रहा है पी। कहता सबसे पहले आप देखो कि मैक्सिमम मोमेंट कहाँ पे होगा, तो कहता यहाँ पे होगा, ठीक है, और ये होगा M equal to P into L, कोई दिक्कत नहीं। कहता हम इस क्रॉस सेक्शन की बातें कर रहे हैं। कहता इस क्रॉस सेक्शन में क्या होगा सर? कहता देखो यहाँ वाला जो ऊपर वाला फाइबर है उसमें ज़्यादा स्ट्रेस लगेगा क्योंकि ये झुक रहा है ना, तुम खुद ही देखो, यहाँ पे उससे कम स्ट्रेस आएगा, खिंचाव आएगा, नीचे तो आपका कंप्रेशन आ जाएगा, उल्टे आ जाएगा। तो मैं इस क्रॉस सेक्शन की बातें कर रहा हूँ, इस क्रॉस सेक्शन को दिखाना चाहता हूँ किधर क्या हाल है, ठीक है, किधर कितना स्ट्रेस है क्या है, ठीक है। तो इस क्रॉस सेक्शन को यहाँ पे जो है, ये चूंकि इस प्रकार से आगे है, इस प्रकार से आपका बीम है, जिसका मैं एक क्रॉस सेक्शन ले रहा हूँ, इस क्रॉस सेक्शन को मैंने यहाँ पे बनाया है, इस प्रकार से रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन है, ठीक है। उसको नीचे ही बनाया गया है क्रॉस सेक्शन को, यहाँ जो क्रॉस सेक्शन दिखा हुआ है इसी क्रॉस सेक्शन को यहाँ पे बनाया गया है। ये बीच वाला नेचुरल एक्सेस है, ठीक है। तो नेचुरल एक्सेस किसको कहते हैं सर? कहते हैं ऊपर कंप्रेशन हो रहा है, ऊपर टेंशन हो रहा है, नीचे कंप्रेशन हो रहा है, तो बीच वाला जो एक्सेस जो रहेगा, ठीक है, जिसमें कुछ ना हो रहा होगा, उसको हम कहेंगे नेचुरल एक्सेस, ठीक है। यह है नेचुरल एक्सेस। इसी नेचुरल एक्सेस से बाई लेना होता है, डिस्टेंस लेना होता है, किस फाइबर की बात कर रहे हो, यानी कि इससे यहाँ पे जो होगा वो टेंशन लग रहा होगा, तथा टेंसाइल स्ट्रेस कितना होगा वहाँ पे, ठीक है। तो वो हम यहाँ से बाई डिस्टेंस लेंगे, बाई टू, इस फाइबर की बात कर रहा होगा तो वो है बाई वन, ठीक है। जैसे मान लेते हैं यहाँ की अगर बात करें तो यहाँ पे क्या होगा जी, कहता है यहाँ पे सिग्मा बी जो होगा, bending stress जो होगा वो होगा M by two divided by I. अगर यहाँ पे लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे कितना होगा जी, तो कहता है M by one divided by I, formula जो हम लगा रहे हैं उसके अनुसार। और ये तो आपका नेचुरल एक्सेस, यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट, bending stress होगा ही नहीं, बेंडिंग नॉर्मल स्ट्रेस होगा ही नहीं, वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं फिर से दिखाऊं ऊपर से नीचे तक हर जगह, ठीक है, तो ये आपका क्रॉस सेक्शन हो गया, ये आपका नेचुरल एक्सेस होगा, जहाँ पर स्ट्रेस में कुछ नहीं होगा, वहाँ पर bending stress जीरो होगा, ठीक है। ऊपर क्या होगा जी, तो ऊपर जो होगा एक तरफ मान लेते हैं इस प्रकार से इधर है, ठीक है, इस डायरेक्शन में है, ठीक है, तो दूसरे में इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है, एक जगह कंप्रेशन हो रहा होगा तो एक जगह टेंशन हो रहा होगा, ठीक है, तो ये होता है। अब इसी चीज़ को क्वेश्चन के थ्रू आपको बनाना होता है न्यूमेरिकल देखे देखे, ठीक है। जैसे उसी क्रॉस सेक्शन में आपको पूछा है, ये आपका नेचुरल एक्सेस हो गया, ठीक है, नेचुरल एक्सेस है, इससे आपको बताना है कि भैया हम लोग छः सेंटीमीटर पे जाते हैं, छः सेंटीमीटर मतलब zero point zero six metre, ठीक है। पूरा आपका क्रॉस सेक्शन का हाइट जो है वो ट्वेंटी सेंटीमीटर है, ठीक है, ये आपका ये लेंथ है और ये आपका ब्रेथ जो है यानी कि ये हाइट है और ये ब्रेथ जो है वो टेन सेंटीमीटर है, ये बहुत अच्छा सर। अब क्या करना है हमें, कहता सबसे पहले तो आई निकाल लो तुम अपना, ठीक है, ये क्रॉस सेक्शन की बात है, तो इसके लिए आप आई निकालिए। आई का वैल्यू कितना है भाई इसके लिए, कहता आई का वैल्यू फॉर्मूला होता है B H power Q divide by twelve, इससे हमने आई निकाल लिया, बहुत अच्छे। आपको bending stress निकालना है कि bending stress निकालो, bending stress का फॉर्मूला क्या होता है भाई, bending stress का अभी अभी हम लोग फॉर्मूला देख रहे थे, ऊपर हमने देखा M by in divide by I, ठीक है, सिग्मा, ये पेन मेरा अब काम नहीं कर रहा आज, सिग्मा बी इक्वल टू, ठीक है, M by divided by I, ठीक है, ये है आपका M by divided by I. तो इसी फॉर्मूले में हम वैल्यू रखेंगे, एम का वैल्यू रखेंगे, एम का वैल्यू दे रखा है आपको twenty kilometre पर, ट्वेंटी किलोमीटर मीटर, उसका वैल्यू हमने दे दिया आपको। किलोन्यूटन को आप लोग न्यूटन में बदल सकते हो जैसा चाहो आप, ठीक है। उसका बाई कहता कहाँ पे निकालना है सर, कहता छः सेंटीमीटर आपको निकालना है, छः सेंटीमीटर निकालना है, तो वैल्यू देखो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स वो रख दिया सर। अब क्या रखना है सर, कहता उसके बाद आपको नीचे आई रखना, आई का वैल्यू इतना है तो बारह यहाँ वाला ऊपर चला गया क्योंकि डिवाइड करना था, और ये सब जो है वो नीचे चला गया। इसको हमने सोल्व किया तो ये आपका पास्कल में आता, उसको हमने मेगा पास्कल में बदल लिया। क्वेश्चन को सोल्व करके देखिए क्योंकि न्यूमेरिकल का पार्ट है, खाली देखोगे तो लगेगा कि बन जाएगा, पर जैसे एग्जाम होगा उसमें नहीं बनेगा आपका, जब तक आप बना के नहीं देखिएगा। तो क्वेश्चन को अपने से लिखिए, अपने से बनाइए और देखिए कि किस प्रकार से मैं उसे बना रहा हूँ, ठीक है।
जब तक आपसे खुद से नहीं बनेगा यहाँ पे, तब तक एग्जाम में तो कभी भी आपसे खुद से नहीं बन सकता है, ठीक है। न्यूमेरिकल का ये खूबी होता है, कहते हैं मैथ मैथने का चीज़ होता है, जितना ज़्यादा मथोगे उतना ज़्यादा मैथ में आप पारंगत बनोगे। चलिए अगला देखते हैं। अगला है कैंटिलीवर बीम। ये है आपका कैंटिलीवर बीम और इस पर लग रहा है लोड पी, ठीक है। वैल्यू सब चीज़ का दिया हुआ है, ठीक है। आपको जहाँ पे मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट है एम, एम एस, वो है पी इंटू एल और उसका वैल्यू आपको निकाल सकते हो twelve thousand newton into one point two metre, ठीक है। वन पॉइंट टू मीटर आपको एल दे रखा है और ट्वेल्व थाउजेंड न्यूटन जो दे रखा है वो पी दे रखा है, ठीक है। ये निकाल सकते हो। उसके बाद जो भी चीज़ें आपको दे रखा है, जो चीज़ आपको निकालने के लिए कहा गया वो चीज़ों को निकाला जा सकता है। बस फॉर्मूले में वैल्यू डालना है। Sigma equal to M by divide by I. Sigma का वैल्यू दे रखा है इसने, कितना दे रखा है जी, कहता है हंड्रेड इंटू टेन पर पावर सिक्स, ठीक है। ये पास्कल में दे रखा है, मेगा पास्कल में दे रखा था, उसका हमने पास्कल में बदल लिया, ठीक है। उसके बाद क्या दे रखा है भाई, कहता है आपको एम आपने निकाल ही रखा है, ठीक है। बाई का वैल्यू दे रखा था वन पॉइंट टू मीटर, ठीक है, उसका ही वैल्यू रख सकते हो आप लोग, ठीक है। और आपको क्या करना है, तो कहता है इसमें आपको ये एच चीज वगैरह नहीं दिया है, उसने कहा ब्रेथ जो है वो हाइट का आधा है, ठीक है। तो हाइट को हमने एच ले लिया, ब्रेथ को एच बाई टू ले लिया, और आई निकाल लिया, इससे आई हमारा ये निकल के आ गया, ठीक है। आई निकल के आ गया, आई का फॉर्मूला लगा के, तो आई का वैल्यू हम, हमने यहाँ पे डाला, यहाँ से हमको एच निकालना था, एच हमने सोल्व करके, करके निकाल लिया, ठीक है। इस प्रकार से आप न्यूमेरिकल वगैरह बना सकते हो। अगला क्या है, ये कहता है अगर, अगर मैक्सिमम, अ, bending stress फाइंड करना हो तो न्यूट्रल एक्सिस से सबसे दूर के फाइबर का स्ट्रेस निकालेंगे। अगर आपको कह दे कि भैया आप, आप maximum bending, maximum bending stress कहाँ पे आ रहा होगा, तो सबसे आउटर फाइबर में ही आएगा। आप ये देखिए तो फोटो मैंने बनाया था, ठीक है, कि बीच वाला ये एक्सेस था, इधर से हमने बनाया तो गया था कि यहाँ पे थोड़ा सा था, इससे ज़्यादा स्ट्रेस, ज़्यादा स्ट्रेस, ज़्यादा स्ट्रेस, इस प्रकार से हमने एक डायग्राम बनाया था, ठीक है। तो आप देख लो जितना सबसे आउटर फाइबर होगा वहाँ पे bending stress सबसे ज़्यादा होगा, तो आप उस प्रकार से निकाल सकते हो। अगर मैक्सिमम bending stress किस फाइबर में है वो तो पूछेगा ही नहीं कि हर को जान रहा है कि आउटर फाइबर में होगा, पर कितना है अगर पूछा जाए तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हो, ठीक है। इस प्रकार से आपका निकाला जा सकता है। जैसे क्वेश्चन है कि आपका एक ट्रायंगुलर क्रॉस सेक्शन है, ट्रायंगुलर क्रॉस सेक्शन है, कहता है इसका इस फाइबर और इस फाइबर सबसे आउटर फाइबर दोनों है, इसमें bending stress अगर सिग्मा टू सिग्मा वन आ रहा है तो दोनों का रेशियो क्या होगा, वो आपको निकालने के लिए कहा गया है, ठीक है। सिग्मा टू सिग्मा वन कौन सा, सबसे पहले तो पूछेगा कि भैया मैक्सिमम जो bending stress आएगा वो कहाँ पे आएगा, ठीक है, तो सबसे आउटर वाला, सबसे आउटर सब, सबसे दूर कौन है? कहता है पहले तो नेचुरल फाइबर आप निकालो, नेचुरल एक्सेस निकालो। कहता नेचुरल एक्सेस कौन होगा सर? कहता है यहाँ पर नेचुरल होगा इसके सेंट्रॉइड से जाने वाला लाइन, ये है आपका नेचुरल एक्सेस। नेचुरल से सबसे ज़्यादा डिस्टेंस में कौन है? कहता है ये वाला फाइबर, यानी कि यहीं पे जो स्ट्रेस होगा, सो bending stress होगा, वो मैक्सिमम होगा। ठीक है, कहता मैक्सिमम कितना होगा सर? कि निकाल सकते हो तुम लोग फॉर्मूला लगा के। ठीक है, पर यहाँ पे मैक्सिमम होगा, यहाँ पे उससे तो कम ही होगा। ठीक है, कहता दोनों का रेशियो निकाल के दिखाओ हमको, कितना ज़्यादा होगा कितना कम होगा। तो यहाँ पे सिग्मा टू मान लेते हैं, यहाँ पे सिग्मा वन मान लेते हैं, कितना होगा भाई? कहता थोड़ा सा जूम में कर लेता हूँ ताकि चीज़ों को देखना आसान हो आपके लिए। चलिए आप देखते हैं हम लोग, कहता क्या होगा सर? कहता ये आपका नेचुरल एक्शन मिल गया। अब जानते हो कि जो सेंट्रॉइड होता है वो वर्टेक्स से आ, कितना डिस्टेंस होता है जी? तो कहता है टू एच बाई थ्री, और यहाँ से इधर से एच बाई थ्री। ठीक है, ये चलता क्यों नहीं है यार? ठीक है, मैं थोड़ा सा चेक कर लेता हूँ इसको। चलिए देखते हैं, कहता है क्या है भाई। एक्चुअली मेरा स्क्रीन क्रैक हो गया है, इसके कारण टच नहीं बढ़िया से काम कर रहा है। चलिए, कहता है इसमें अगर हम निकालना शुरू करेंगे दोनों के दोनों पॉइंट पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, फॉर्मूला वही आपको लगाना है जो बार बार लगा रहे हो। तो सिग्मा वन कितना आएगा जी? तो सिग्मा वन आएगा आपको M divided by I into H by three. Formula क्या था भाई सिग्मा का? तो M by divided by I, इस फॉर्मूले को आपको लगाना था। ठीक है, इस फॉर्मूले को लगाया तो यहाँ आया डिस्टेंस, डिस्टेंस खाली बदल, बाई तो सिर्फ बदल रहा है। यहाँ पे लगाएंगे तो यहाँ पे सिग्मा टू जो कि मैक्सिमम है वो कितना होगा भाई? तो M I divide by two H three by three. ठीक है, माइनस का सिंबल क्यों आया जी? कहता माइनस का सिंबल इसलिए आया सर क्योंकि ये तो टेंसाइल था, ये आपका कंप्रेसिव था, एक दोनों अलग अलग डायरेक्शन में, तो एक प्लस होगा तो सब अपने आप क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ठीक है, कहता चलिए भाई ये दोनों का रेशियो निकालें, दोनों का अगर हम रेशियो निकालें, दोनों का modulus का, एक प्लस में एक माइनस हम जान रहे हैं, दोनों का रेशियो निकालेंगे तो भैया यहाँ पे दो का रेशियो आ रहा है, तुम ध्यान से देख लो कि दो का रेशियो दोनों में है। ठीक है, तो अगर ट्रायंगुलर ऐसा हो तो ऑब्जेक्टिव में कहीं पूछ देते हो, क्वेश्चन में मैंने बना भी दिया, क्वेश्चन बनाने का तरीका भी बता दिया, साथ ही साथ एक क्वेश्चन भी बना हुआ है, सीधा सीधा ऑब्जेक्टिव आएगा, आप टिक कर सकते हो कि दोनों के बीच का रेशियो कितना होता है, ये तो दो का होता है। ठीक है, चलिए एक और इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है जिसे हम कहते हैं I section. ठीक है, I section में चीज़ें बनी रहती है, जैसे आपका जो ट्रेन वाला लाइन देखते हो वो आई, I section बना रहता है। ठीक है, तो I section या T section दोनों सेक्शन में आपको देखने को मिलता है। तो उन सब चीज़ों दोनों सेक्शन में आप देख रहे हो कि भैया अगर वहाँ पे आ, ये एक्चुअली ये कैसा है, बीम इस प्रकार का है, ये बीम इस प्रकार का है, ठीक है, इस प्रकार का है, यहाँ पे कहीं पे अटैच है, ठीक है, और लोड कहीं पे लग रहा होगा। इसका जो cross-section है या इसका बीच वाला ये वाला बस उस, उसका शेप ऐसा है, ठीक है, ऐसा शेप है, ये पीछे इस प्रकार से बना हुआ है, ये आगे बढ़ के, ठीक है, इस प्रकार से ये बना हुआ है, इस प्रकार से गया हुआ है, तो समझ में आ ही रहा होगा तुम लोगों को, ठीक है। तो कहता है इसमें किस प्रकार का असर आएगा, क्या आएगा, तो कहता है इसका नेचुरल एक्सेस कहीं यहाँ पे होता है, ठीक है, इसका नेचुरल एक्सेस कुछ ये वाला होता है, ठीक है। उसमें दिख ही रहा होगा जो ज़्यादा डिस्टेंस पे वहाँ पे ज़्यादा bending stress आएगा, तो यहाँ पे मैक्सिमम bending stress आएगा, ठीक है। इस इधर इस प्रकार का होगा तो इधर इस प्रकार का होगा, ठीक है। इसी प्रकार का I section में देखते हैं तो I section ये है, तो आपका जो नेचुरल एक्सेस होता है इसमें तो सिमेट्रिक है तो एकदम बीच बीच में होगा, ठीक है। इसमें जितना मैक्सिमम यहाँ है तो उतना ही मैक्सिमम इधर होगा। तो ये आपका मैंने bending stress का डायग्राम आपको दिखा दिया है, ठीक है। अगर सेक्शन circular है, circular section है, तो ये आपका circular section का ही बना हुआ है कि circular section में कहाँ पे ज़्यादा होगा कहाँ पे कम होगा। तो कहता है नेचुरल एक्सेस इसका बीच में देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। ऊपर जाओगे धीरे धीरे बढ़ता जाएगा bending stress, नीचे जाओगे तो बढ़ता जाएगा, और दोनों के जो नेक्स्ट पॉइंट जाने होगे डिस्टेंस उसका सेंटर से सेम है, तो दोनों जगह सेम आपको bending stress जो कि मैक्सिमम है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब कुछ ज्ञान की बातें। कहता है कि average value of bending stress is always zero, ठीक है। कहता है कि जो एवरेज वैल्यू bending stress का लेंगे हम, जब bending stress पूरे सेक्शन में आ रहा है, खासकर सिमेट्रिक सेक्शन जो इस प्रकार का सेक्शन है, जैसे circular section हो गया, I section हो गया, इसमें bending stress देख रहे हो कि एक ऊपर इधर है तो एक नीचे इधर है, दोनों जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा जी, कहता जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो कहता है कि एवरेज जो मतलब एवरेज वैल्यू अगर bending stress का निकालोगे वो सदैव जीरो ही आता है आपको, ठीक है। एवरेज वैल्यू bending stress का सदैव जीरो आता है। Formula is only valid for the symmetric section, कहता आप जो फॉर्मूला लगा रहे हो वो सिमेट्रिक सेक्शन के लिए ही सिर्फ वैलिड है। फिर भी तुम देख रहे होगे कि सिमेट्रिक सेक्शन जो नहीं है उस पर भी हम फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं। कहता है ऐसा हम कर लेते हैं जो कि एक्यूरेट रिजल्ट तो नहीं देता है पर अप्रॉक्सीमेट रिजल्ट दे देता है, और हमारे पास जो है उसी से जुगाड़ लगाएंगे। कहता but we use this formula in unsymmetric section also which give not accurate answer, जो हमें एग्जैक्टली सही आंसर नहीं देता है, जैसे T section में हमने लगाया, ठीक है। कहता जो सिमेट्रिक सेक्शन नहीं है उसमें आपका ये फॉर्मूला नहीं लगता है, पर हम लगाते हैं, ठीक है। मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, ठीक है, उसमें लगाते हैं हम लोग। चलिए अगला एक क्वेश्चन करके देखते हैं। कहता अब हम लोग रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना चाहते हैं कि भैया अगर आप में किसी कैंटिलीवर बीम है, अगर इसको इस प्रकार से फिक्स कर रखा है, यहाँ से तुम दबाओगे तो ये इस प्रकार से लप जाएगा, ठीक है। तो हर जगह का रेडियस ऑफ कर्वेचर अलग अलग होगा, उसी रेडियस ऑफ कर्वेचर की हम बातें कर रहे हैं, उसी को निकालने की चर्चा कर रहे हैं। उसी के लिए आपका फॉर्मूला दिया हुआ था सिग्मा बाई बाई, ठीक है, equal to M by I, equal to E by R, ये फॉर्मूला था आपका, ठीक है। तो जहाँ ये आर है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर ही है, हमने बाई निकाल लिया, बाई के जगह से की मदद से हमने bending stress ये सिग्मा निकाल लिया। अब हम इस आर को निकालने में इंटरेस्टेड हैं, ठीक है। तो आर कैसे निकलेगा उसको देखना है हम लोग को, उसी को देखने के लिए हम यहाँ पे आए हैं, ठीक है। तो ये आपका देखो सेक्शन है, ये इस प्रकार से लप गया है बेचारा, ठीक है, इस प्रकार से लप गया है, ठीक है। ये आपका 0.2 एम एम का आपका थिकनेस था, ये, ये जो थिकनेस था 0.2 एम एम का था, 0.2 एम एम का था। तो इसमें जो नेचुरल एक्सेस होगा वो बीच वाला एक्सेस होगा, जो नेचुरल एक्सेस होगा, ठीक है। तो नेचुरल एक्सेस से जो सबसे आउटर वाला फाइबर होगा उसका डिस्टेंस होगा 0.1 एम एम, ठीक है, जहाँ पे मैक्सिमम bending stress आने वाला है, क्योंकि आउटर सरफेस में ही सबसे ज़्यादा bending stress आता है। चलिए भाई, कहता है कि ये जो bending stress मैक्सिमम आएगा वो कितना आएगा, पहले ये बता दीजिए। कहता है उसके लिए फॉर्मूला लगा देंगे sigma equal to E by divided by R, ठीक है। कहता है एम नहीं दिया इस बार हमको, एम नहीं दिया है, उसने क्या दे रखा है, तो कहता है कि आपको उसने रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा है कि ये मुड़ा ना, ठीक है। तो पहले एक्चुअल रेडियस ऑफ कर्वेचर, कहता है एक्चुअल की मतलब कौन सा वाला, कहता है जो ये जो है नेचुरल एक्सेस है उसमें तो किसी प्रकार का स्ट्रेस आया नहीं है, तो जो नेचुरल एक्सेस होगा वो यही वाला होगा आर एग्जैक्ट, ठीक है। और जो मुड़ गया उसके बाद जो सबसे नीचे वाला जो है उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा है आर इक्वल टू कितना दे रखा है जी, तो कहता two point five M M, twelve two नहीं, twelve point five M M दे रखा है, ठीक है। कहता हमको क्या निकालना है सर, कहता हमको सिग्मा निकालना है, ठीक है। तो आप इस बार ये वाला फॉर्मूला लगाइए, ठीक है, E by divide by R. देखो फॉर्मूला बहुत ईजी है, फॉर्मूला लगाइए पटपट आंसर आ, आ जाता है, ठीक है। तो ई का वैल्यू हमने डाला, कहता ई का वैल्यू कितना है दिया हुआ है सर, कहता ई का वैल्यू दे रखा है आपका हंड्रेड इंटू टेन पे पावर थ्री, ये दे रखा है आपका, तो हमने वो डाल दिया। बाई कितना है जी, कहता zero point one M M है, तो जीरो पॉइंट वन हमने डाल दिया। आर का वैल्यू कितना दे रखा है जी, तो कहता ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव डाल दिया। सोल्व किया तो आया आपका एट हंड्रेड मेगा पास्कल, ठीक है। तो इस प्रकार से भी आप क्वेश्चन को बना सकते हो, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, इस प्रकार के फॉर्मूले याद रखने हैं। और एक और चीज़ आपको याद रखना है, कहता मैंने बताया था sigma by by equal to M by I equal to equal to क्या जी, कहता है ई बाई आर है ना। कहता बहुत अच्छा सर। कहता इसको ले जाके जरा इधर डिवाइड कर देते हैं, तो कहता sigma divided by जो बाई होगा sigma divided by sigma divided by E कर देते हैं, ई को इधर ले आ रहा है ना, ई इक्वल टू बाई उधर जाएगा, बाई डिवाइडेड बाई आर. इससे सिग्मा बाई ई जो होता है ना, ये अपसाइड है actually, epsilon equal to Y by R. Sigma को अगर हम modulus ऑफ इलास्टिसिटी से हम डिवाइड करेंगे, ठीक है, स्ट्रेस को, तो आपका स्ट्रेन आ जाता है, तो स्ट्रेन इक्वल टू आ जाएगा आपका बाई डिवाइड बाई आर, ठीक है। इससे आप सीधे सीधे स्ट्रेन निकाल सकते हैं। अगर बाई और आर दिया हुआ, रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर गलती से दे दिया तो बाई तो आपको जानता ही है कि कौन से फाइबर में निकालना हो तो देना ही देना है उसको, इससे हम पट से निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मूला ढेर सारे अलग अलग फॉर्म में बन गया है। ये मैंने पहले भी फॉर्मूला करवाया था आपको, ठीक है, जो कहा था कि आगे हम इसका डेरिवेशन भी देखेंगे कि one by R radius of curvature अगर निकालना है तो आप इस फॉर्मूले को इस्तेमाल कर सकते हो, M divided by E I, इस फॉर्मूले का इस्तेमाल आप कर सकते हो। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है। अब कहता है सर ये सब कर क्यों रहे हैं, इतना मेहनत करा क्यों रहे हो? कहता है हमें निकालना है क्रिटिकल फाइबर। कहता है कि अगर आपको किसी प्रकार से इस प्रकार का बेंडिंग वेंडिंग हो रहा है, ठीक है, आपका कोई पोल है, आपने कुछ बनाया है पुल उल, ठीक है, और उस पर आपको चढ़ना बढ़ना है, तो आपको देखना पड़ेगा ना कि अगर यहाँ पे लोड पड़ रहा है कहीं पे तो सबसे ज़्यादा bending stress कहाँ पे आ रहा है, कौन से फाइबर में आ रहा है, कहाँ से क्रैकिंग होने की संभावना। ऐसा नहीं कि पुल ऐसा ही लपे तो यहाँ पे क्रैकिंग व्रैकिंग ऊपर आ सकता है ना जी, फैलेगा तो तब, ठीक है। तो कहाँ पे होने की संभावना है, तो सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा क्रिटिकल फाइबर। क्रिटिकल फाइबर मतलब जिसमें टूट फूट होने की सबसे ज़्यादा संभावना है। कहता क्रिटिकल फाइबर किसे कहते हैं कि बीम के जिस सेक्शन में सबसे ज़्यादा बेंडिंग मोमेंट पैदा होगा, ठीक है, वहीं पर क्रिटिकल स्ट्रेस, क्रिटिकल फाइबर होगा, क्योंकि वो bending stress ज़्यादा पैदा हो रहा है और सबका आपका टफनेस वगैरह तो सेम ही है, तो क्रैक सबसे पहले वहीं पर उत्पन्न होगा। मतलब उस सेक्शन का, उस सेक्शन का नेचुरल फाइबर से सबसे ज़्यादा दूरी पर हो पर जो फाइबर होगा वो क्रिटिकल फाइबर है, ठीक है। कहता सबसे पहले आपको जाना है क्या है, कहता है आपका अगर कोई बीम है तो सबसे पहले देख लेना है कि सबसे मैक्सिमम बेंडिंग कौन से सेक्शन में है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे क्या है जी, तो कहता सबसे ज़्यादा बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे है, तो कहता है इसका जो क्रॉस सेक्शन है उस पर जाना है, क्योंकि यहाँ पे है तो ऐसा नहीं कि नीचे क्रैक आएगा, सबसे पहले ऊपर से अगर इस प्रकार से है तुम डंडा ले लो, ठीक है, एक डंडा ले लो, ठीक है, इस पे ऐसे से डंडा है, इसको इस प्रकार से फंसा लो और यहाँ पे तुम बैठ जाओ, सबसे पहले कहाँ टूटेगा, तो कहता है यहाँ पे टूटेगा ये सबसे पहले, ठीक है। तो यही तो निकालना है, इंजीनियर है तो यही तो पहले से पता करना है कहाँ पे सबसे पहले टूट फूट होगा। कहता है हमारा डंडा तो सब पीछे से टूट जाता है, कहता तुम्हारा यूनिफॉर्म डंडा नहीं है ना, वहाँ पे कमजोर होगा वो, इसलिए वहाँ से टूट गया होगा। अगर एक जैसा डंडा होता, तुम यहाँ पे बैठते, अगर यहाँ पे लोड लगाते तो सबसे पहले यहीं पर क्रैक होगा, सबसे ऊपर वाला पर, नीचे वाला पर नहीं। यानी कि ये जो क्रॉस सेक्शन है, इस क्रॉस सेक्शन को अगर मैं ऊपर से इस प्रकार से बना दें तो सबसे ऊपर वाला क्रॉस सेक्शन में सबसे ज़्यादा पहले क्रैक होगा। तो सब है क्रिटिकल फाइबर कौन है भाई? कहता है क्रिटिकल फाइबर जो है वो maximum bonding, maximum bending moment जिस क्रॉस सेक्शन में आ रहा उस क्रॉस सेक्शन का सबसे ऊपर वाला फाइबर, ठीक है, ही आपका सबसे critical fiber है, ठीक है। सब आउटर फाइबर भी सबसे critical fiber है, सबसे पहले उसी में क्रैक आना शुरू होगा, उसको ध्यान रखना है आपको, उसको देखना है कि वो बस झेल लिया तो फिर कहीं पे भी क्रैक आने की संभावना नहीं, कहीं भी टूट फूट नहीं होगा, ठीक है। जब मैक्सिमम वाला भाई अब सुरक्षित रह गया तो बाकी सबों को क्या हो जाएगा, ठीक है। अगला है section modulus. कहता है कि अब देखना पड़ेगा कि उस सेक्शन का, किस सेक्शन का भाई, कहता है जहां पे मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट आ रहा है वहीं पर ना झमेला है, तो उस सेक्शन का modulus जो होगा section modulus कहलाता है, ठीक है। और वो section modulus के बारे में चर्चा होना है कि आखिर वो कितना मैक्सिमम क्या होना चाहिए। कहता उसके पहले हम लोग देखना चाहते हैं कि बेंडिंग, जो bending stress है उसके बारे में, bending stress का फॉर्मूला। कहता ये bending stress है sigma B equal to M by max divided by I, यह आपका bending stress का फॉर्मूला है। कहता इस bending stress के फॉर्मूले को थोड़ा सा हम आगे अच्छा करते हैं, ये बाई मैक्स से ले जाकर नीचे वाले को आई को डिवाइड कर देते हैं, तो इस प्रकार से बन जाएगा। और इसको हम एक नया नाम दे देते हैं जेड, जेड कट, ठीक है। जेड जो है, जेड इक्वल टू होता है I divide by by max, इसी को कहते हैं section modulus. जिस भी सेक्शन का बाई आप डालोगे, ठीक है, बाई ऐसे तो जनरली आपको मैक्सिमम ही डालना है, यानी कि आउटर फाइबर वाला ही डालना है, ये नेचुरल एक्सेस है तो फाइबर के जो मैक्सिमम सबसे और दूर वाला फाइबर है उसी का बाई लेना है, उसको कहते हैं बाई मैक्स, ठीक है। ये निकल के आता है जेड, ठीक है, ये जेड निकल के आता है कि सीधे सीधे एम को आप उस जेड से डिवाइड कीजिए तो आपका सीधे सीधे आपका bending stress निकल के आ जाएगा। तो जेड इक्वल टू होता है आई बाई बाई मैक्स, इसको याद रखना है, ठीक है। और यही आपका कहलाता है section modulus. कहता है section modulus denote denotes the strength of the beam in bending. Section modulus क्या बताता है सर? Section modulus से हमें पता लगता है कि वो बीम जो है वो bending stress को कितना झेल लेगा, ठीक है, यानी बेंडिंग में वो किस प्रकार से रिएक्ट करेगा, बीम इन बेंडिंग, बेंडिंग उसका स्ट्रेंथ कितना रहेगा, ठीक है। टेंसाइल वगैरह हमने देख लिया, अगर उसमें थोड़ा सा भी इधर से लोड पड़ गया तो मुड़ता है तो क्रैक व्रैक तो नहीं आ जाएगा, ठीक है। तो उसी स्ट्रेंथ को जितना ज़्यादा जेड होगा इसका मतलब bending stress को उतना ही ज़्यादा झेल हो सकता है, ठीक है। अगला कहता है section modulus must be high. कहता section modulus जो होना चाहिए वो काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए, मतलब अच्छा खासा हाई होना चाहिए। कहता जितना ज़्यादा रहे उतना अच्छा बात। कहता जितना ज़्यादा शेयर, शेयर मोमेंट होगा बेंडिंग में उतना ही कम bending stress आएगा, ठीक है। ये एस एम लिखा हुआ है शॉर्ट फॉर्म, ये section modulus को लिखा हुआ है एस एम। कहता है कि जितना ज़्यादा आपका एस एम होगा, एस एम मतलब section modulus जितना ज़्यादा होगा बीम में उतना ही कम bending stress आएगा, ठीक है। bending stress का देख लो फॉर्मूला, तुम देख सकते हो कि आप एम तो भैया आपके हाथ में है नहीं, ये तो भैया आपने बना के दे दिया तो बेंडिंग मोमेंट तो लगाएगा ही लगाएगा, ठीक है, ज़्यादा कम कुछ भी लगा सकता है। कहता है लेकिन अगर आप जेड तो आपके हाथ में है, क्योंकि इसको बनाते वक्त तुम डिसाइड कर सकते हो, जेड जितना ज़्यादा रखोगे जेड का वैल्यू जितना ज़्यादा रखोगे उतना ही, जेड का जितना ज़्यादा रखोगे उतना ही कम bending stress आएगा। कहता जेड का वैल्यू कैसे ज़्यादा रख सकते हैं सर? कहता इसके लिए आई का वैल्यू बढ़ा दो और बाई मैक्स घटा दो। बाई मैक्स मतलब, मतलब एक मतलब कि बाई मैक्स कैसे घटा सकते हैं सर? कहता है नेचुरल फाइबर जो है उससे जो डिस्टेंस है, यानी मोटा जितना बनाओगे उतना ही जल्दी टूटता है, ठीक है। तो कहता है उसके करीब ही रखो, नेचुरल एक्सेस से बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं बढ़ाओ। अगर जितना दूर जाओगे उतना ही बाई मैक्स बढ़ जाएगा, उतना ही जेड आपका कम जाएगा। तो बहुत चीज़ों पर ध्यान देना होता है। हम पढ़े लिखे इंजीनियर हैं तो इंजीनियर जैसा बिहेव करें, चीज़ों को ध्यान में रखें, ठीक है। कहता है जेड जो है जितना आपका section modulus जितना ज़्यादा होगा bending stress उतना ही कम आएगा, फॉर्मूला से ही क्लियर है। कहता है Z is a function of, of beam cross section only. कहता है जेड जो है वो किसका फंक्शन है जी? कहता है beam cross-section ओनली। कहता है बीम के cross-section से ही उसका मतलब है, ठीक है, बीम के लेंथ वेंथ से उसको कोई मतलब नहीं है। कहता cross-section से भी क्यों? क्योंकि जेड के फॉर्मूला में बाई आ रहा है, बाई जो है वो आउटर मोस्ट जो फाइबर उसका डिस्टेंस है, ठीक है। तो वो जाहिर, जाहिर सी बात है कि वो cross-section की बात आती है, वो भी उस cross-section की बात आती है जहाँ पे बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम होता है, ठीक है। अगला कहता है section modulus is the first moment, ठीक है। section modulus जो है, section modulus की अगर हम बात करें, section modulus is the first moment of area. कहता है section modulus है क्या? कहता है ये एरिया का फर्स्ट मोमेंट है of area about the axis of bending. किसके अबाउट? तो एक्सिस ऑफ बेंडिंग के about for a beam cross section, ठीक है। ये किसी beam cross-section के लिए, ठीक है, ये एक मोमेंट है, फर्स्ट मोमेंट है एरिया का, ठीक है। किसके अबाउट जी? तो कहता है एक्सिस ऑफ बेंडिंग के अबाउट। कहता नहीं बुझाया सर, क्या कहना चाह रहे हैं? तो जेड निकाल लो, पता लग जाएगा कैसे निकालते हैं हम लोग। जैसे रेक्टेंगुलर cross-section है आपका, इस प्रकार का cross-section है, कह रहा है इसके लिए आप मुझे इसका बी दे रखा है, एच दे रखा है, आप इसके लिए निकाल के दिखाइए हमको जेड का वैल्यू। कहता जेड का वैल्यू बहुत अच्छा निकाल लेंगे हम, जेड का वैल्यू नहीं निकालना है। जेड के बराबर क्या होता है भाई? तो पहले आई निकाल लें, तो आई को अगर हम बाई से डिवाइड कर दें जेड निकल के आ जाएगा। तो आई इसका कितना होता है, हमको दस बार पढ़ चुके हैं, आई बराबर होता है B H Q divide by R twelve. तथा जेड निकलता है कैसे सर? जेड को आपको आई को आपको बाई मैक्स से डिवाइड करना है, तो बाई मैक्स कितना है जी? कहता है ये भी मैक्स आपका है, नेचुरल एक्सेस से डिस्टेंस। कहता है एच बाई टू, कहता है एच बाई टू से डिवाइड करो, आंसर लाओ तो यह आपका B H square divide by six, ये आपका जेड आ गया। किसके लिए आया जी? तो रेक्टेंगुलर cross-section के लिए। तो कहता है रेक्टेंगुलर cross-section क्या बढ़िया रहेगा सर? कहता है देख लेते हैं, जेड जिसका बढ़िया रहेगा, ज़्यादा रहेगा वही बढ़िया होगा, ठीक है। तो जेड हमने इसका देखा, I section का देख जेड देख लेते हैं हम लोग।
तो जेड के मामले में आपका ये रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन बढ़िया है, पर I section जो है वो बेस्ट स्ट्रक्चर है। और यही कारण देखते होगे आप कि आपका जो ट्रेन का रेल पटरी बना हुआ रहता है वो I section में ही बना रहता है। पर I section अगर इतना बढ़िया है तो हर कोई I section ही बना ले, ठीक है। कहता I section बनाना इतना आसान नहीं है, इसका मैन्युफैक्चरिंग काफ़ी डिफिकल्ट है, इसलिए I section महंगा पड़ जाएगा, ठीक है। तो I section best है, पर बेस्ट चीज़ हम लोगों को मिलता कहाँ है, ठीक है। तो ये है आपका देखिए सबसे घटिया वाला, जिसका जेड सबसे घटिया है, ये एग्जाम में आता रहता है, सबसे घटिया वाला, ठीक है। इससे बढ़िया ये स्क्वायर वाला ठीक है, और ये ऐसा रहे तो और बढ़िया बात, और अगर इस प्रकार से बना लो तो भैया क्या कहने, ठीक है। सबसे बढ़िया जहाँ बीच में मटेरियल की जरूरत ही नहीं है, आपका मटेरियल सबसे ज़्यादा कहाँ रहे, ऊपर रहे और नीचे रहे, ठीक है। तो ये सेक्शन का जेड सबसे बढ़िया, तो ये बेंडिंग के लिए सबसे बढ़िया है, इसका bending stress इसमें सबसे कम जनरेट होगा, ठीक है, और सबसे बढ़िया रहेगा ये, ठीक है। तो जहाँ पे भारी भारी रेल चढ़ना है, रेल का ट्रेन चढ़ना है, तो वहाँ पे देख रहे हो आप इसी प्रकार का सेक्शन बनाया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं, कहता कि भाई ऐसा बात है तो कंपेरिजन करके दिखाओ। कहता किसमें, तो कहता comparison between square and circular section, दोनों में क्या अंतर है भाई, दोनों में कौन वाला बढ़िया है, आपने तो बता दिया, तो भैया कितना टाइम्स है क्या है वो बताओ कंपेरिजन करके। कहता बता देते हैं, चलिए। तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि भैया दोनों का मटेरियल सेम रहेगा तो ना कंपेरिजन हो पाएगा, कौन बढ़िया कौन खराब है। तो ये आपका स्क्वायर वाला है जिसका ए साइड है, और ये आपका जो है वो circular वाला है जिसका डायमीटर डी है। सबसे पहले देखना पड़ेगा कि भाई मटेरियल सेम ही मटेरियल का बना हुआ है, तो वॉल्यूम देखना पड़ेगा कि वॉल्यूम भी दोनों का सेम होना चाहिए, ठीक है, तो सेम मटेरियल हटेगा दोनों में। तो कहता है इसके लिए हम कंपेरिजन करना है तो दोनों का वॉल्यूम निकाल निकाल के बराबर कर दो। तो एक का मैंने ए स्क्वायर किया, दूसरे का मैंने वॉल्यूम निकाला pi D square by four, और दोनों का कंपेरिजन किया। तो कंपेरिजन करने के बाद आया कि ए और डी का रेशियो जो होना चाहिए root pi divide by four होना चाहिए। देखो इसको सोल्व करो और रेशियो निकालो, तो ये आया कि इन दोनों का रेशियो ये अगर होगा, ठीक है, तभी जाके दोनों का वॉल्यूम सेम होगा। कहता चलिए अब निकालना शुरू करते हैं हम लोग जेड। जेड का वैल्यू निकालना बड़ा आसान है, इसके लिए जेड निकालो तो कहता है इसके लिए जेड क्या होगा भाई, कहता ए पे power four divide by twelve को डिवाइड कर दीजिए भैया ए बाई टू से, ए बाई टू इसका बाई है, ठीक है। तो आई बाई बाई आपको करना होता है, तो अब बाई मैक्स करना होता है, तो ये हमने किया तो ये निकल के आया ए क्यू बाई सिक्स। इसी प्रकार के अगर हम circular वाला करें तो ऊपर हमको circular वाला का हमको आई निकला है तो होता है pi D power four divide by sixty four, और नीचे डिवाइड करना है इसको डी बाई टू से, तो ये निकल के आ जाता है पाई डी पावर क्यू, ठीक है, divide by thirty two A square, ठीक है। कहता है डी, हाँ डी पावर फोर का को हमको डी का वैल्यू भी देना है ना, यहाँ से डी का वैल्यू दे दो कि ए का स्क्वायर में रहेगा था ना, ए के टर्म में रहेगा था ना, कंपेरिजन हो पाएगा। तो ए के टर्म में हमने इसको लिख लिया, ठीक है, डी को हटा के हमको ए के टर्म में लिखना पड़ेगा उसको। कहता है पहले हम लोग देख लेते हैं दोनों का रेशियो निकालते हैं, पहले रेशियो निकाल लिया हम लोगों ने, ठीक है। और यहाँ पे ए बाई डी जो आया ना, ए बाई डी का क्यू आ रहा है, तो यहाँ पे ए बाई डी का रेशियो हम निकाल चुके हैं इतना, तो इसका वैल्यू ले जाकर हमने इसमें डाल दिया है, ठीक है। तो अपने स्तर से कर लेना इसको।
यहाँ पे हम लोग घिचपिच घिचपिच हो गया है, तो इसको हम लोग डालेंगे तो देखो इस प्रकार से आता है। तो ये आया है आपका two root, root pi divided by three, ठीक है। कहता ये वैल्यू कितना आता है जी, तो कहता है ये करीबन वन पॉइंट वन एट के करीब आता है। यानी हमें समझ में आ रहा है कि स्क्वायर वाला ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि एक से ज़्यादा है ना रेशियो, स्क्वायर वाला ज़्यादा बढ़िया है क्रॉस, आपका किससे, circular वाला से। और यहाँ पे मैंने फ़ोटो भी बना रखा है, फोटो में आपका स्क्वायर जो है वो ये circular वाले से आगे है स्क्वायर वाला, ठीक है। तो मैंने कंपेरिजन करके यहाँ पे दिखा रखा है आप लोगों को, ठीक है। तो square section स्ट्रॉन्गर देन क्या, circular section, circular section से बढ़िया। I section तो भैया बेस्ट है, बेस्ट क्रॉस सेक्शन, कहता वाई, वाई क्यू क्रॉस सेक्शन इसका बढ़िया है। कहता material of the beam must be for, for away from the natural axis. कहता नेचुरल जो मटेरियल होना चाहिए, मैक्सिमम मटेरियल जो होना चाहिए वो जो होना चाहिए वो आपका नेचुरल एक्सिस से मैक्सिमम डिस्टेंस पर होना चाहिए। और I section में ये होता है, ठीक है। I section में जो होता है उसका जो मैक्सिमम मटेरियल होता है वो सबसे मैक्सिमम डिस्टेंस पे होता है। इसका जो मान लेते हैं ये आपका नेचुरल एक्सिस है, नेचुरल एक्सिस से मैक्सिमम डिस्टेंस पे आपका क्या है, कहता अधिकतम मटेरियल है, ठीक है। कहता है कि I section जो है वो सबसे बेस्ट सेक्शन है, क्यों, तो मैंने बताया आपको। कहता है इस I section थोड़ा सा और डिटेल जानते हैं कि आई में जो ऊपर वाला ये चरखुट वाला है इसको हम फ्लैंक कहते हैं, और ये जो है वो उसको कहते हैं बीब। ये आपका फ्लैंक कहलाता है और ये आपका कहलाता है आपका बीब। कहता है in I section both flanks are from the natural axis maximum cross section, ये कहता है in I section both flanks are farthest from the natural axis, ठीक है, so gives maximum section modulus. कहता है यहाँ पे दोनों फ्लैंक जो, जो हिंदी में लिखा हुआ है उसी को अंग्रेजी में लिखा हुआ है ताकि आए तो उसको अंग्रेजी में लिख सकते तुम आंसर, कि दोनों जो फ्लैंक होता है वो नेचुरल एक्सिस से मैक्सिमम डिस्टेंस पे होता है, जिसके कारण जो यहाँ पे section modulus होता है वो मैक्सिमम होता है, इसलिए सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। ये सबसे बढ़िया क्रॉस सेक्शन है। अगर जब भी आपको ज़रूरत पड़े बेंडिंग कहीं पे आ रहा है, कहीं पे लोड आ रहा है आपका, ठीक है, मुड़ने का संभावना है, वो इस प्रकार से, ये इस प्रकार से या इस प्रकार से कर्व बना बनने की संभावना है, तो वहाँ पे आप इस प्रकार का क्रॉस सेक्शन डालिए, ठीक है। ये बेंडिंग के कारण, bending stress के कारण नहीं टूटेगा, ठीक है। मतलब टूटेगा भाई, ज़्यादा लगा तो टूटबे करेगा, लेकिन सबसे बढ़िया जो हो सकता है वो यही हो सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार का क्रॉस सेक्शन अगर बना सकते हैं तो सबसे बेस्ट है आपके लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला अगर हम find, uh, force in cross section, मतलब फोर्स अगर निकालना है या फिर एवरेज की बातें करें, सिग्मा एवरेज की बातें करें, जैसे आपका ये है, एक क्रॉस सेक्शन है आपका, तो क्रॉस सेक्शन में हर जगह आपका bending stress अलग अलग है। मैक्सिमम bending stress की बात करेंगे सबसे आउटर पे है, लेकिन अगर आपको किसी प्रकार से इन दोनों के बीच बात करने हैं, जहाँ से जैसे यहाँ पे bending stress सिग्मा टू जो है आपका M I into by one है, यहाँ पे आपका bending stress जो है आपका M I into by one है। तो कहता है कि एवरेज, अगर हम एवरेज की बात करते हैं तो एवरेज कैसे निकालेंगे, तो दोनों को जोड़ के आधा कर दीजिए। कहता है M I into by two plus by one divided by two, इस प्रकार से आप कर सकते हो, ठीक है। कहता है एक और चीज़ है जो आखिरी चीज़ है उसको भी देख लेते हैं, वीडियो बड़ा हो गया है लेकिन इसी में हम देख लेते हैं जो है combined loading. Combined loading ये वी वी आई है फॉर इंटरव्यू, ये आपका आखिरी है। इसके बाद हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे शेयर स्ट्रेस इन बीम, ठीक है। कहता है ये क्या है सर combined loading, कहता है combined loading मतलब combined loading इसने क्या है क्या कि आपका एक कंटिलीवर बीम जैसा बनाया है, ठीक है, और इसका एक्सटेंशन लगा के यहाँ लगा के इस पे लोड अप्लाई कर दिया है पी का, ठीक है, यहाँ से तो वही ये लोड अप्लाई कर दिया है पी का। कहता है इससे क्या होगा सर, कहता है कि अगर इस प्रकार से एक्सटेंशन लगा के लोड अप्लाई किया जाता है तो आपको इस लोड को एक तो आप यहाँ पे डायरेक्टली शिफ्ट कर सकते हो पी, लेकिन इसके कारण एक मूवमेंट भी आ जाएगा इसमें। अगर ये लेंथ आपका एल है तो ये मूवमेंट भी आ जाएगा, एल नहीं डी है तो ये आ जाएगा पी इंटू डी, ठीक है। कहता दो चीज़ें हो रहा है, एक तो भैया सीधे सीधे खिंचा भी रहा है और दूसरा इस पर आपका मूवमेंट bending stress भी आ रहा है, ठीक है। तो दो स्ट्रेस आ गया है इस पर, एक तो आपका जो सीधा सीधा स्ट्रेस आ रहा है जिसको आप डायरेक्ट स्ट्रेस कहते हो वो आ गया। तो डायरेक्ट स्ट्रेस इसमें क्या कर देना है हमें, कहता है डायरेक्ट स्ट्रेस को जो bending stress आप ला रहे थे इसमें डायरेक्ट स्ट्रेस को जोड़ देना है, ठीक है। कहता कैसे करें, कहता आप किस क्रॉस सेक्शन की बातें करना चाहते हो भाई, कहता ए बी पे बातें करना चाहते हो, एन सी एन ए पे बातें करना चाहते हो या सी डी पे बातें करना चाहते हो। कहता ये कौन कौन सा क्रॉस सेक्शन है, कहता एक क्रॉस सेक्शन तो ये है भाई, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन में है, ठीक है, सबसे दूर वाला ही है, और एक सबसे दूर वाला ये है, है ना। एक पर टेंसाइल उतना ही आएगा, एक पर कंप्रेसिव उतना ही आएगा, और बीच वाला आपका नेचुरल एक्सेस है, ठीक है। नेचुरल एक्सेस में bending stress आएगा नहीं, तो उसमें सीधे सीधे उसमें आएगा आपका P into P divided by A, ठीक है, बहुत अच्छा। कहता है इसमें तो पी डिवाइडेड बाई ए आएगा। अब बच गया आपका क्या भाई, कहता है कि इसमें आप अगर हम बात करें ए बी की, कहता ए बी में क्या होगा जी, तो कहता एक तो आपने खींच रखा है तो इसके कारण पी डिवाइड बाई एक डायरेक्ट स्ट्रेस ये आ जाएगा, और एक आएगा M by divided by I जो कि मैक्सिमम होगा, ठीक है, यही वाला मैक्सिमम आएगा आपका, ठीक है। और यही इसी कारण से ये क्रिटिकल फाइबर भी बन जाएगा, ये यही आपका क्रिटिकल फाइबर होगा। सी डी में क्या हो रहा है जी, कहता है इसमें इसके कारण यहाँ कंप्रेसिव आ रहा है और खींच रहे हो तो कंप्रेसिव और टेंसाइल मिलकर थोड़ा सा कम जा रहा है। तो सी डी में जो हो रहा है प्लस पी बाई ए तो है ही, पर माइनस क्या हो जाएगा, तो कहता है M by divided by I, ये माइनस हो जाएगा, ठीक है।
तो दोनों स्ट्रेस को मैंने डायग्राम वाइज दिखाया भी है आपको। देखो आपको डायरेक्ट स्ट्रेस तो भैया ये सब जो है वो डायरेक्ट स्ट्रेसेस दिख रहे हैं आपको, और यहाँ पे देखो इस तरह से खिंचा रहा है इस डायरेक्शन में, लेकिन इस डायरेक्शन में क्या हो रहा है, दब रहा है ये, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इस क्वेश्चन को बना सकते हो combined loading के कंडीशन में, या और भी जो भी टफ क्वेश्चन भी दिया जाता है तो भैया बनना इसी से, जो कॉन्सेप्ट आप पढ़े हो ये मत समझ लेना कि ये क्या आ गया है तो पढ़ा ही नहीं था मैंने, अरे इसको बनाना है, थोड़ा सा लिख देखना है, ठीक है। जो पढ़ा है उसी से बनेगा, वो कुछ नया कॉन्सेप्ट नहीं लगने वाला उसमें, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, काफ़ी लंबा वीडियो हो गया था। अगले नेक्स्ट वीडियो में हम लोग शेयर स्ट्रेस इन बीम देखने वाले हैं। तो इस वीडियो में पूरा का पूरा इस चैप्टर कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अगला चैप्टर हम लोग अगले वीडियो में देखने वाले हैं। तो यह वीडियो को आप लोगों को लाइक कर ही देना है, सब्सक्राइब कर ही लेना है चैनल को, ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो आप तक उसका लिंक मिल जाए, आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। फेसबुक, व्हाट्सअप, ट्विटर जहाँ पे भी आप हैं वहाँ पे शेयर कर दीजिए, मिल बैठ के पढ़िएगा तो एक दूसरे से डिस्कशन कर सकते हैं। जो क्वेश्चन आप मुझसे पूछिएगा उससे बढ़िया अपना ग्रुप बना लीजिए व्हाट्सएप पे, वीडियो साथ साथ देखिए। इससे क्या होगा कि एक दूसरे को मोटिवेट भी करेंगे। आप लोग क्या होते हैं कि एक वीडियो देखते हो फिर दो चार दिन तक सो, सो जाते हो कि अगला वीडियो भी अब आए जब देखेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, पहले आप ग्रुप बना लीजिए अपने दोस्तों के, क्या सब लोग आज इस वीडियो को देखेंगे, आज इस क्वेश्चन को बना लेंगे इस रिलेटेड अगला, और इसके बारे में जो व्हाट्सएप पर जो क्वेश्चन नहीं बन रहा उसको व्हाट्सएप पर डालेंगे एक दूसरे को, जिससे बन गया वो अपना सोल्यूशन बना के डाल देगा। किसी से नहीं बनेगा तो मुझे भी व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर, ऐड कर सकते हैं, वहाँ पे मैं भी सोल्यूशन आपको दे दूंगा, ठीक है। या फिर मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप मुझे मेल कर सकते हैं, ईमेल आईडी आपके पास है, सब कुछ है, डिस्क्रिप्शन में आपको सारा चीज़ का लिंक मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, थैंक यू वेरी मच।